आईए दोस्तों हमारे न्यूस चैनल में एक बार फिर आपका स्वागत है आज 30 मार्च 2021 मंगलवार का दिन हो चुका है तो बात करेंगे चतिसगर की आज की ताजा खबरों ताजा अपडेट के बारे में तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा दोस्तों कहीं मत जाएगा ताकि कोई भी ताजा खबर छुटने न पाए और साथ ही साथ वीडियो को लाइक और शेयर कर देना दोस्तों तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किये जानते हैं आज की ताजा खबरों को फटाफट तो आज की पहली बड़ी खबर है असम चुनाव सीम भुपेश असम के लिए रवाना दूसरे चरण लिए करेंगे धुआधार प्रचार रायपोर्ट असम में विधानसभा चुनाव को लेकर राजनीतिक दलों के नेता चुनावी रण में कूच चुके हैं मतदाताओं को लुभाने में एरी चोटी एक कर रहे हैं इसी कड सीम में कॉंग्रेस पार्टी की सरकार बनने का दावा किया सीम भुपेश ने कहा कि पहले चरण की वोटिंग में अच्छा रिस्पॉंस मिला है जनता कॉंग्रेस को स्पोर्ट कर रही है आगे भी बहतर होने की संभावना है सीम भुपेश बगेल इस दोरान पश्चिम बंगाल मामले में भी बयान दिया सीम ने कहा बंगाल में साजिश हुआ है पहले चरण के मददान में वोटिंग का प्रतिशत कम रहा बगेल ने कहा कि सभी को चुनाव आयोग में जाने का अधिकार है चुनाव आयोग ही फैसला करता है अगला ब्रेकिंग न्यूज है भूपेश बगेल का नाम देश के चुनिंदा सो ताकतवर हस्तियों में से 26 वे नंबर पर सूची बद किये जाने को पूरे चत्तीजगर्व कॉंग्रेस पार्टी के किये गौरव की बात कही है उन्होंने इस उपलबधी के लिए मुख्यमंतरी को ट्वीट कर बधाई दी ह विकास उपाध्याय ने मुख्यमंतरी भूपेश बगेल को इस उपलबधी के लिए अपने बधाई संदेश में कहा है आप चत्तीजगर्व के गौरव हो और पूरे कॉंग्रेस पार्टी को आप पर नाज है पूरे देश में आज जिस तरह से राजनीती को कुछ लोग वि चत्तिजगर्ष में 30% तक सस्ती होगी विदेशी शराब इस साल कोई दुकान बन नहीं होगी चत्तिजगर्ष में नए विתशी शराब के दाम 30% तक कम हो सकते हैं इसके लिए सरकार शराब पर लगने वाली कुछ ड्यूटी को कम करने वाली है देशी शराब के दाम इससे प्रभावित नहीं होंगे इस वर्ष शराब की कोई दुकान बन नहीं होगी यह जरूर होगा कि शराब दुकानों की संख्या बढ़ाई भी नहीं जाएगी राज्य सरकार हर साल आपकारी के लिए नई नीती बनाती है इसमें शराब, भांग जैसी नशीली चीजों की बिक्री और उस पर करारोपन का प्रावधान होता है अगले एक दो दिनों में चत्तीसगर सरकार अपनी नई नीती जारी करेगी यह प्रावधान चत्तीसगर की नई आपकारी नीती का हिस्सा है राज्य मंत्रि परिशद इसे पहले ही मंजूरी दे चुका है यह नीती अगले वित्तिय वर्ष यानी एक अप्रेल से लागू हो जाएंगे बताया जा रहा है कि एक दो दिन में नई नीती को अधिकरित तोर पर जारी कर दिया जाएगा बताया जा रहा है सरकार विदेशी शराब से ड्यूटी कम करने वाली है तर्क दिया जा रहा है कि कुछ प्रदेशों में शराब सस्ती होने की वजह से तसकर वहां की शराब लाकर चत्तीसगर में खपा रहे है इससे सरकार को राजस्व का नुकसान हो रहा है इसके साथ ही अनियंत्रित और घटिया अवैद शराब से लोगों की जान भी सांसत में है अगली बड़ी खबर है दोस्तों कोरोना देश में लगातार तीसरे दिन साथ हजार से ज्यादा नए संक्रमित मिले इस दोरान एक्टिव केसों में भी एक लाग से ज्यादा की बड़ोतरी देश में कोरोना की दूसरी लहर तेज होती जा रही है पिछले 24 घंटे में दुनिया में सबसे ज्यादा नए मामले भारत में आए यहां बीते तीन दिन से लगातार साथ हजार से ज्यादा केस सामने आ रहे हैं रविवार को 68,206 संक्रमितों की पहचान हुई यह आकड़ा पिछले 179 दिन में सबसे ज्यादा है इससे पहले पिछले साल 10 अक्टूबर को 74,418 मामले सामने आये थे वहीं बीते दिन 32,149 लोग ठीक हुए और 295 लोगों की जान भी गई उधर एक्टिव केस का आकड़ा भी लगातार बढ़ता जा रहा है देश में 138 दिन बाद एक्टिव केस का आकड़ा 5 लाग के पार पहुँचा है फिलहाल यहां 5,18,767 लोगों का इलाज चल रहा है इनमें एक लाग से ज्यादा एक्टिव केस तो बीते तीन दिन में ही बढ़े हैं इससे पहले पिछले साल 9 नवंबर को देश में 5,4,873 एक्टिव केस थे अब तक 1,2 शूनी करोड लोग संक्रमित देश में अब तक 1,2 शूनी करोड लोग इस महामारी की चपेट में आ चुके हैं इनमें से करीब 1,1 तीन करोड ठीक हो चुके हैं 1,6 एक लाख मरीजों ने जान गवाई है अभी 5,18 लाख मरीजों का इलाज चल रहा है ये आकड़े COVID-19 इंडिया.org से लिए गए है साथ ही अगला ब्रेकिंग न्यूज है महराश्टरा चत्तिसगर बॉर्डर पर एंकाउंटर गर्चिरोली में सी साथ कमांडोज और नकसलियों के बीच मुठभेड, 5 नकसली मारे गए महराश्टरा के नकसल प्रभाविद गर्चिरोली जिले के खोबरा मेरा जंगल में सी साथ कमांडो टीम की नकसलियों के साथ मुठभेड हो गई इस दोरान जवानों ने 5 नकसलियों को मार गिराया मारे गए नकसलियों में 2 महिला और 3 पुरुष नकसली शामिल है मुठभेड के बाद जवानों ने जंगल से भारी मात्रा में हतियार भी बरामत किया है बताया जा रहा है कि इलाके में पिछले 3 दिनों से जवानों और नकसलियों के बीच रह रहकर मुठभेड हो रही है जानकारी के मुठाबिक देर रात पेट्रोलिंग के लिए कुर खेड़ा तालुका के खोबरा मेडा के जंगल में नकसलियों ने अच्छानक से पेट्रोलिंग पार्टी पर हमला कर दिया जिसके बाद क्रॉस फाइरिंग हुई इसी दोरान जवानों ने पांच नक्सलियों को मार गिराया गर्चिरॉली के SP का कहना है कि अभी फाइरिंग रुकी हुई है सर्च ओप्रेशन चल रहा है इससे पहले एक अधिकारी ने कहा था कि शनिवार को जिला पुलिस ने एक राइफल और तीन प्रेशकुकर बम जबत किये थे जिनका इस्तेमाल नक्सली कथित रूप से सुरक्षा बलो पर हमला करने की योजना के लिए कर रहे थे नेक्स्ट अप्डेट है दोस्तों अप्रेल बैंक हॉलिडे लिस्ट बैंकों में दस दिन नहीं होगा कामकाज दो दिनों की से होगी महीने की शुरुआत एक अप्रेल से नए वितवर्ष 2021 बाइस शुरू हो रहा है नए वितवर्ष के पहले महीने में अगर आपको बैंक में कोई काम है तो आपको तीन अप्रेल 2021 तक का इंतजार करना होगा अप्रेल में बैंक कुल दस दिन बंद रहेंगे महीने के पहले दिन बैंकों के सालाना अकाउंट्स की क्लोजिंग के चलते कामकाज नहीं होगा वहीं 2 अप्रेल को गुड फ्राइडे के कारण बैंक बंद रहेंगे नोट इसके अलावा अलग-अलग राज्यों में विभिन कारणों के चलते बैंक बंद रहेंगे साथ ही अगली बड़ी खबर है तीन दिनों में 25 करोड की गटक गए शराब होली पर शराब की विक्री आम दिनों की तुलना में अधिक होती है रंगोट सिर्फ के दोरान शौकीनों के जमकर जाम छलकाया और तीन दिनों में 25 करोर रुपे से अधिक की शराब गटक गए बिक्री में जोरदार इजाफा होने से आपकारी विभाग का राजस्प भी बड़ा है शराब दुकानों में तीन दिनों तक अच्छी खासी भीर देखने को मिली सबसे ज्यादा शनिवार को भीर रही है होली के दिन शराब दुकाने बंध है इसलिए लोगों ने पहले ही इंतजाम कर लिया था दो दिन पहले एक पोस्टर इंटरनेट मीडिया पर वाइरल हुआ जिसमें 28 और 29 मार्च को शराब दुकान बंध रहेगी की सूचना थी पोस्टर तेजी से वाइरल हुआ और 27 मार्च को सबसे ज्यादा दुकानों में भीर देखने को मिली हाला कि 28 मार्च को ज्यादा भीर नहीं देखने को मिली अगली ब्रेकिंग न्यूज है दोस्तो राइपूर में बाल बाल बचे चार दोस्त होली खेल ने निकले युवकों की तेज रफतार कार डिवाइडर से टकरा कर सड़क की दूसरी तरफ पहुँची पिछला पहिया टूटकर हुआ अलग सोमवार को सारा शहर होली की खुमारी में था दूसरी तरफ राइपूर के भाटागाव इलाके में एक हादसा हो गया तेज रफतार कार हाइवे के किनारे लगे मिनी पोल से जा टकराई टकर इतनी जबरदस्त थी की गाड़ी का एर बैग बाहर आ गया कार का पिछला पहिया टूटकर गाड़ी से अलग हो गया जब हादसा हुआ गाड़ी में चार युवक सवार थे इनकी किस्मत ने साथ दिया गाड़ी के बुरी तरह शतिग्रस्त होने के बाद भी किसी को चोट नहीं आए घटना होने के कुछ मिन्टों बाद तिक्रापारा थाने से पेट्रोलिंग टीम मौके पर पहुँची पुलिस के जवानों की टीम नहीं गाड़ी को सड़क के किनारे खड़ा किया कुछ मिनिट के लिए इस सड़क का ट्राफिक रोका गया थिक्रापारा थाने से मिली जानकारी के मुटाबिक युवक कार में सवार होकर हाइवे से चंगोरा भाटा की तरफ जा रहे थे भाटागाव चौक से ठीक पहले किसी कार से टक्राने से ये बचे और ड्राइवर ने गाड़ी मोडी दी कार डिवाइडर को पार करते हुए सड़क की दूसरी तरफ आ गई फिलहाल इस मामले में कोई केस दर्ज नहीं किया गया है नेक्स्ट खबर है दोस्तों जम्मू कश्मीर की सभी सरकारी इमारतों पर अब रोजाना फहराएंगे तिरंगा जम्मू जम्मू कश्मीर की तमाम सरकारी इमारतों पर राष्ट्रिय ध्वच तिरंगा फहराने की अनिवारता का आदेश जारी हो गया है 15 दिनों के भीतर ये विवस्था पूरी तरह से सभी शासकिये कार्याले में होगी करीब सवा साल पहले जम्मू कश्मीर से अनुच्छे 370 के अंध के बाद यहां के उपराजिपाल मनोच सिनह के स्तर से एक बड़ा आदेश जारी किया गया है उपराजिपाल ने जम्मू और श्रीनगर दोनों संभागों के सभी दफ्तरों में तिरंगा जंडा फहराने के निर्देश दिये हैं जम्मू कश्मीर के राज्य रहते नागरिक सचिवालेओ समेट चुनिंदा बड़े सरकारी भवनों पर ही राष्ट्रिय ध्वज और राज्य ध्वज लगाय जाते थे अनुच्छे 370 हटने के साथ ही राज्य का समविधान और ध्वज भी खत्म हो गए इसके बाद से केंद्रिय सार्वजनिक उपक्रमों सचिवालेओ समेट चुनिंदा भवनों पर तिरंगा लगाया जा रहा है उपराजिपाल मनोच सिन्ह राष्ट्रिय प्रतीकों पर खासी तवज्जो दे रहे हैं उनके कारे क्रमों यहां तक की पत्रकार वारता में भी आरंब और समापन के समय पर राष्ट्रगान किया जाता है इसी क्रम की कड़ी में LG ने पिछले दिनों सभी सरकारी भवनों पर राष्ट्रिय ध्वज फहराने की विवस्था सुनिश्चित करने को कहा था अब मंदलायुक जम्मू ने सभी जिला अफसरों को आदेश जारी किये हैं अगली खबर है दोस्तों बावन गच का दामन के बाद रेल में धक्के गाने की यूट्यूब पर धूम नई दिल्ली हरियान्वी सिंगर रेनुका पनवार का गाना रेल में धक्के लागे से रिलीज हो गया है इस गाने ने यूट्यूब पर तहलका मचाने में कोई कसर नहीं छोड़ी है 52 का दामन सिंगर रेनुका पनवार ने अपने गानों से इन दिनों यूट्यूब पर धमाल मचा कर रख दिया है रेनुका पनवार की सिंगिंग ने लोगों का दिल जीतने में कोई कसर नहीं छोड़ी है इस बात का अंदाजा उनके गानों पर आये व्यूज और लोगों के कमेंज को देख कर लगाया जा सकता है दरसल हाल ही में रेनुका पनवार का गाना रेल में धक्के लागे से रिलीज हुआ है जिसने यूट्यूब पर तहलका मचाने में कोई कसर नहीं छोड़ी है इस गाने को यूट्यूब पर अभी तक 42 लाग से भी ज्यादा बार देखा जा चुका है साथ ही फैंस भी गाने की तारीफे करते नहीं ठक रहे हैं अगली बड़ी ख़बर है शरत पवार की तबियत खराब अस्पताल में भरती NCP प्रमुख शरत पवार की तबियत रविवार देर शाम अचानक खराब हो गई उन्हें ब्रीच केंडी अस्पताल में भरती कराया गया है महराश्टरा सरकार के मंतरी और NCP नेता नवाब मलिक ने इस बात की पुछ्टी की उन्होंने कहा कि शरत पवार के पेट में अचानक तेज दर्द हुआ जिसके बाद उन्हें अस्पताल में भरती कराया गया है वरिष्ट डॉक्टरों की निगरानी में शरत पवार की जाच की जा रही है डॉक्टरों के मताबिक उनके गाल ब्लेडर में किसी प्रकार की दिक्कत है जिसके कारण उनकी एंडोस्कोपिक सरजरी की तयारी की जा रही है बता दे की चंद दिनों से चल रही महराश्टरा की सियासत के बीच दो दिन पहले ही ये खबर आय थी कि शरत पवार और अमित शाह की मुलाकात हुई है एक प्रेस कॉन्फरेंस के दोरान जब शाह से पूछा गया कि आपकल अहमदाबाद में थे और बताया जा रहा है कि वहाँ आपकी शरत पवार और प्रफल पटेल से मुलाकात भी हुई है इस पर शाह ने जवाब दिया कि ये सब चीजे सारवजनिक नहीं होती है शाह के इस बयान से कयास लगाय जा रहे हैं कि जल्द ही महराष्ट्रा की राजनीती में कोई बड़ा उलट फेर हो सकता है साथ ही अगली खबर है दोस्तों अधिक दाम पर शराब बेचने का विरोध करने पर युवकों की पिटाई कर्मियों के खिलाफ मामला दर्ज शराब दुकान में ग्रहकों की पिटाई का मामला सामने आया है रायपूर के रावा भाठा स्थित शराब दुकान के कर्मचारियों के खिलाफ केस दर्ज कर लिया गया है दरसल ओवरेट का विरोध करने पर दो युवकों से शराब दुकान के करमचारियों ने पिटाई की थी जानकारी के अनुसार, खमतराय थाना इलाके में स्थित रावा भठा देशी शराब दुकान में दो युवक शराब लेने गए थे दुकान में अधिक दाम पर शराब बेची जा रही थी जिसका दोनों युवकों ने विरोध किया इसके बाद शराब दुकान के करमचारियों ने दोनों युवकों की जम कर पिटाई कर दी घटना में एक युवक के सर पर चोट आई है एडिशनल एसपी सिटी लखन पटले ने बताया कि शराब दुकान के सामने स्टाफ और ग्रहकों के बीच विवाद हुआ था इसमें शराब दुकान के करमचारी रमेश सहारे और उसके साथियों पर केस दर्च किया गया है होली के दिन शराब दुकान बंद रहने की वजह से शराब दुकानों में काफी भीड उमर पड़ी थी